एनडीटीवी इंडिया की इस विशेष प्रस्तुति में आपका स्वागत है। मैं हूं संकेत उपाध्याय। हम इस वक्त हैं बिहार में, और बिहार में क्यों है इसका संदर्भ आप थोड़ी देर में अभी जान जाएंगे। एक ऐसे कोच, राजनीतिक कोच काफी चर्चा में रहे हैं जिनके क्रेडिट में 2014 की जीत, मोदी सरकार की 2014 की जीत, उसके बाद 2015 जब बिहार में महागठबंधन हुआ उसकी रणनीति बनाने का श्रेय, और फिर अभी हाल फिलहाल खेला होबे जो पश्चिम बंगाल में हुआ उसका भी श्रेय गया। लेकिन अब ये जो राजनीतिक कोच है ये कुछ और करने चला है, पैदल चल पड़ा है। और पैदल बिहार में चल करके क्या हासिल करना चाहता है ये कोच? क्या कोच खुद खिलाड़ी बनने के सपने देख रहा है? आइए बात करते हैं इन सब चीजों के लिए, और भी कई मुद्दों पर बात करेंगे। हमारे साथ हैं पीके यानी कि Prashant Kishor. आपका बहुत बहुत स्वागत एनडीटीवी इंडिया में। प्रशांत जी, आज आपकी यहाँ पर स्पीच हमने सुनी जिसमें मैं देख रहा था कि बीच बीच में भोजपुरी भी हो रही थी, बीच बीच में हिंदी भी हो रही थी, व्यंग भी हो रहा था, हास्य भी हो रहा था, और बात बात में आप ये भी बोल गए कि मैं राजनीतिक दल नहीं हूँ, मैं चल रहा हूँ लेकिन मैं राजनीतिक दल नहीं हूँ। If you are not a political force then all of this is to what end?
ये बात बात में नहीं बोल गए, ये तो जब से शुरू किया है। 2 मई 2022 को आकर मैंने बिहार में ये घोषणा की है कि बिहार में एक नई राजनीतिक व्यवस्था बनाने के लिए बिहार के समाज के स्तर पर एक प्रयास किया जाएगा जिसका नाम है जनसुराज। जनसुराज कोई दल नहीं है, ये कोई सामाजिक आंदोलन भी नहीं है, ये समाज के मदद से, समाज के जरिए एक नई राजनीतिक व्यवस्था बनाने का प्रयास है। तो what to answer your question, to what end, it is to change the destiny and the discourse around Bihar. Bihar is known for its political discourse. Bihar is known for its caste-ridden politics. Bihar is known for very many wrong reasons. It is time Bihar is also known for what people are capable of. Bihar के लोग, उनकी, उनमें जो काबिलियत है, उनमें जो क्षमता है, उसको एक व्यवस्था दी जाए, उसको एक सांचे में रखा जाए, ताकि बिहार में एक नई व्यवस्था बने जिससे न सिर्फ बिहार में विकास हो बल्कि देश के स्तर पर भी ये चीज़ स्थापित की जाए कि लोग आपस में मिलकर सही मायनों में एक लोकतांत्रिक विकल्प, अपना विकल्प, जनता का विकल्प बना सकते हैं और उसको चला सकते हैं।
आपको नहीं लगता Prashant Kishor जी ये एक सुनहरा सपना है जो कि बहुत लोगों ने हासिल करने का प्रयास किया है? मैं उदाहरण के तौर पर 2011 में इंडिया अगेंस्ट करप्शन आया, साल डेढ़ साल तक उन्होंने यही बात की, लेकिन एक डेढ़ साल के अंदर बोलते बोलते बाद में उन्होंने बोला कि अब हम राजनीति में आ रहे हैं। अब वो एक राजनीतिक दल बन गए।
देखिए देखिए, आप पहली तो समाज की तरह मीडिया की भी सोच आजकल वही ट्वेंटी ट्वेंटी वाला ज़माना है। जिनको भी लगता है कि एक ऐसी सोच है जो यूटोपियन आइडिया है, तो आपको मैं बता दूं कि इस देश में आज़ादी से पहले ये व्यवस्था बिल्कुल सालों दशकों तक कायम थी। आपने हमने इतिहास में पढ़ा है, सुना है, कांग्रेस के अधिवेशनों का बड़ा जिक्र होता है। जो महात्मा गांधी की कांग्रेस थी, आज वाली कांग्रेस नहीं, जो महात्मा गांधी के लीडरशिप में जो कांग्रेस थी वो वैसी ही व्यवस्था थी जिसमें देश भर से लोग एक जगह इकट्ठा होते थे। वो ये तय करते थे कि उस दल का उस साल के लिए कौन नेतृत्व करेगा। लोग ये मिलकर तय करते थे कि किन बात पर आंदोलन होगा, किस तरीके से उसको चलाया जाएगा, और इस चीज़ को हर साल किया जाता था। और सिर्फ बिहार के स्तर पर नहीं, पूरे देश के स्तर पर। उस समय भी समाज शिक्षित आज के मुकाबले तो कम ही था, उस समय भी जाति थी, उस समय भी लोगों का अपना इंटरेस्ट था। फिर भी इस देश ने इस चीज़ को लंबे अरसे तक देखा है, करके दिखाया है कि लोग आपस में मिलकर इस तरह की व्यवस्थाओं को बना सकते हैं और आगे चला सकते हैं। अगर ये बात आज़ादी से पहले लागू थी या किया जा रहा था तो इसको आज भी किया जा सकता है।
नहीं, पर प्रशांत जी,
और इसीलिए इसीलिए उसी सोच से प्रेरित होकर इस काम को मैं यहाँ कर रहा हूँ।
पर मैं मैं आपसे
करने में एक मिनट, करने में आपको थोड़ा समय लग सकता है, क्योंकि आप मीडिया के लोग या जो विश्लेषक हैं, जो टिप्पणीकार हैं, वो तो जो हो रहा है उस पर टिप्पणी करते हैं या जो हुआ है उसका विश्लेषण करते हैं। 2011 में जब चुनाव प्रबंधन, राजनीतिक रणनीतिकार रणनीतिकार जैसे जिन शब्दों का प्रयोग मेरे लिए कर रहे हैं, 2011 में अगर आप मेरे से मिलकर ये बात कर रहे होते और मैं आपको कहता कि मैं कुछ ऐसा कर रहा हूं जिसमें चुनाव में यंग लड़कों की, प्रोफेशनल्स की भूमिका हो सकती है, तो उस समय भी आप यही कहते कि ये तो यूटोपियन आइडिया है। आज उस बात को आप इसलिए मान रहे हैं कि 10 बरस 2011 से 21 के बीच में भारत के अलग अलग 11 चुनावों में उस काम को करके दिखाया गया, सफलता लेकर दिखाई गई। अब Prashant Kishor वहाँ है या नहीं, पूरे देश में चुनाव प्रबंधक, रणनीतिकार, professionals, whatever name you want to use, इस तरह के लोग, चाहे आप मुखिया का चुनाव लड़ें या प्रधानमंत्री का चुनाव लड़ें, सब लोग उस इस, इस बात को मान रहे हैं कि रणनीतिकार हो या कोई प्रोफेशनल हेल्प की जरूरत है, कि जिस चीज़ को आप कर रहे हैं उसको ज़्यादा व्यवस्थित और एफिशिएंट तरीके से करने के लिए आपको प्रोफेशनल मदद की ज़रूरत है।
एक रणनीतिकार चाहिए।
उस चीज़ को आप या देश इसलिए मान रहा है क्योंकि हमने उसको 10 साल करके लोगों के साथ प्रमाणित तौर पर स्थापित किया है कि नहीं, इसको किया जा सकता है और इसका रिजल्ट आएगा।
तो मैं एक चीज हम्म नहीं, मैं आपसे लेकिन हाँ।
अभी जो मैं कर रहा हूं, एक मिनट, अभी जो मैं कर रहा हूं, चूंकि देश में कोई दूसरा नहीं कर रहा है तो आपको यही लगेगा कि ये तो यूटोपियन आइडिया है, लेकिन मैं जब इसको करूंगा पांच महीने, छह महीने, साल भर, दो साल और करके अगर इसको सफल तरीके से यहाँ बिहार में कर दिया जाए तो आप ही आकर कहेंगे कि इन्होंने ये चीज यहाँ करके दिखा दिया।
नहीं, वो वो ये ये नहीं प्रशांत जी, <clears throat> चलिए, okay, taking what you are saying at face value, my question is this.
No no, you are not doing a favour by taking it on a face value.
No, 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 what, no, no.
This is what I am doing.
I'm saying, see, I, What you will be able to achieve, we will know. Right now, you have uh, embarked on a new course, right?
Yes,
I just want to understand Jan Suraaj. आपने बोला ये गांधी की विचारधाराओं से प्रेरित है, ठीक?
बिल्कुल।
आपकी, आपके बारे में आप किस चीज़ के लिए प्रसिद्ध हैं? आप इस चीज़ के लिए प्रसिद्ध हैं कि आप रणनीति बनाते हैं और उस रणनीति से चुनाव जीतती हैं अलग-अलग पार्टियां, ठीक? इसमें कटिंग अक्रॉस आइडियोलॉजिकल लाइंस, उसमें बीजेपी को भी चुनाव जिताया है आपने, उसमें जेडीयू और महागठबंधन को भी जिताया है, ममता बनर्जी को भी जिताया है, आप तमाम पार्टियों को जिता चुके हैं। What is so Gandhian about this?
सी, पहली बात तो आपने कहा कि मेरी पहचान क्या है। मेरी पहचान वो है जो आप जिस कालखंड में आपने मुझे देखा है। आपने मुझे स्टूडेंट के तौर पर नहीं देखा है तो आपको मेरी वो पहचान नहीं मालूम है। आपको वो पहचान नहीं मालूम है जब मैं 10 साल संयुक्त राष्ट्र संघ यूनाइटेड नेशंस में काम करता था। तो मेरी पहचान वो है जो मैं काम कर रहा हूँ। जो पिछले 10 साल मैंने काम किया उसका 6-7 साल का जो कालखंड है उसको आप उस दौरान मीडिया के लोगों ने देखा है। जब मैं 2011 में वो काम कर रहा था, 2012 में काम कर रहा था, तब मेरी कोई पहचान नहीं थी। तो आज जो मैं कर रहा हूँ इसकी भी कोई पहचान नहीं। मैं पहचान अपने नाम से बनाना ही नहीं चाहता हूँ। हम उन घर में उन लोग उस परिवार से नहीं आते हैं जो पहचान लेकर पैदा हुए हैं। हमारी पहचान हमारा काम है। हमने जो 10 साल किया है वही मेरी पहचान है। अब जो कर रहे हैं और जो खड़ा कर रहे हैं यही हमारी आगे की पहचान होगी। और जब मैंने वो रणनीति का काम किया तो आप मेरी संयुक्त राष्ट्र संघ यूनाइटेड नेशंस की पहचान को भूल गए। आगे 10 साल में अगर ये करके दिखा दूंगा तो आप रणनीतिकार की पहचान को भूल जाएंगे, बिल्कुल भूल जाएंगे आप।
वो पहचान भूल जाएंगे हम लोग।
आ, भाई संयुक्त राष्ट्र संघ में जब मैं था, आप मुझे तो कोई नहीं बताता है कि मैं पब्लिक हेल्थ का एक्सपर्ट हूँ, मुझे कोई नहीं उस पर बात करता है, मुझे कोई नहीं पूछता है कि आप संयुक्त राष्ट्र संघ में क्या करते थे, क्योंकि जो आगे 10 साल मैंने किया वही उसमें आपकी दिलचस्पी है। तो जो मैं अभी कर रहा हूँ, मेरी जो पहचान है, जो मैं कर रहा हूँ इससे बनेगा।
But my
मेरी पहचान ये नहीं है कि मैं किसी मुख्यमंत्री का लड़का हूँ, मेरी पहचान ये नहीं है कि मेरे बाबूजी बहुत बड़े आदमी हैं। मेरी पहचान मेरा काम है, जो मैंने किया है अपनी क्षमता से, विद्वता से, पराक्रम से, मेहनत से।
that is true.
सही कि सुनिए, मैं आ रहा हूं उस पर, अरे मैं आ रहा हूं इस पे, अरे
Prashant ji, you have not answered my question. What is so Gandhian about having no ideology and supporting all different political parties win election?
because you have not understood Gandhi.
हाँ.
First of all, those who want to box the individuals in some विचारधारा, तो आपको दो तीन बात मैं बताना चाहता हूं। दुनिया में मानव सभ्यता के इतिहास में जितने बड़े हीनस क्राइम्स हुए हैं वो सब विचारधारा के नाम पर किए गए हैं ज़्यादातर। तो जो नेता है, दल है, नेता किसी भी, सिर्फ राजनीतिक नेता नहीं, धार्मिक हो, सामाजिक हो, जो नेता है वो चाहता है कि उसके फॉलोअर विचारधारा का में बंध के उसके अंधभक्त हो जाएँ। विचारधारा होना बहुत अच्छी बात है, सबके पास कोई ना कोई विचारधारा होनी ही चाहिए, लेकिन विचारधारा होना एक बात है और विचारधारा में अंधभक्त हो जाना दूसरी बात है। मैं अंधभक्त नहीं हूं। आपने कहा कि इसमें गांधीयन क्या है, बिल्कुल ठीक बात है। तो मैं आपको बता रहा हूं कि गांधी की विचारधारा क्या है। गांधी ने कहा कि आपको वेजिटेरियन होना चाहिए, वेजिटेरियन होने के समर्थक थे गांधी। तो आज आरएसएस ये कह सकती है कि गांधी वही कह रहे थे जो हम लोग कह रहे हैं। गांधी सोशलिज्म के फेवर में थे, तो सोशलिस्ट कह सकते हैं कि गांधी उनके की विचारधारा जो थी वो उनकी विचारधारा थी। Gandhi was in favour of state ownership of the assets, तो उसके हिसाब से वो कम्युनिस्ट हो गए और कांग्रेस में तो वो थे ही। तो गांधी की विचारधारा को आज के किस राजनीतिक दल से आप जोड़ेंगे, आप मुझे बता दीजिए, मैं उस दल में उसका काम कर देता हूं। मैंने दलों के साथ, जो आपने कहा, अलग अलग दलों के साथ काम करके देखा, सीखा, समझा, अनुभव किया कि आखिर ये राजनीतिक सामाजिक चीजें चलती कैसे हैं, बहुत बड़े स्केल पर करके देखा। देखने समझने के बाद जो मेरी मेरा अनुभव हुआ, जो उससे सीखा, जो मेरी पहचान बनाई, उन सारे अनुभवों को, सारे सीख को एक साथ पिरो के मैंने इस अभियान को शुरू किया है। जहां मेरी समझ ये है कि जब तक आप समाज के स्तर पर काम नहीं करेंगे तब तक राजनीति में कोई आमूल चूल परिवर्तन नहीं ला सकते हैं। भाजपा इस देश में इसलिए जीत रही है क्योंकि समाज के स्तर पर एक बड़े वर्ग को उन्होंने हिंदुत्व के नाम पर एक साथ कर लिया है। वो उसका परिणाम है कि राजनीति में उनको सफलता मिल रही है। राजनीति में सफलता मिल रही है इसलिए हिंदुत्व नहीं है, हिंदुत्व है इसलिए राजनीति में सफलता मिल रही है। तो समाज के स्तर पर एक बड़े प्रयास की जरूरत है और वो प्रयास गांधी की विचारधारा मेरी समझ से सबसे बेहतर विकल्प है, इसलिए उसको लेकर चल रहे हैं।
ठीक है, अभी in your in your address to the people here I also heard you say कि बाद में जितने जो लोग यहाँ पर प्रतिनिधि हैं वो जब बैठेंगे तब उसके बाद हम तय करेंगे कि हमको राजनीतिक दल बनना है या नहीं, लोग तय करेंगे।
बिल्कुल।
So right now you are not a political formation.
Not at all.
आप पॉलिटिकल फॉर्मेशन
आप देख लीजिए, जन सुराज तो कोई पॉलिटिकल फॉर्मेशन है नहीं, ये कोई दल है नहीं, इसमें कोई मेंबरशिप नहीं है, इसमें कोई चंदा डोनेशन नहीं है, कोई पदाधिकारी नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ समाज को ये बताने का, जगाने का प्रयास है कि आप जिन बातों के लिए अपने नेताओं को, दलों को दोष दे रहे हैं, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो उसके मूल में आपसे होने वाली गलती है, जहां पर आप वोट अपने बच्चों के भविष्य के लिए नहीं दे रहे हैं। आप शिक्षा और रोजगार की बात कर रहे हैं, लेकिन वोट आप जाति के नाम पर दे रहे हैं, धर्म के नाम पर दे रहे हैं। तो जब तक आप अपने मुद्दों पर, जब तक आप शिक्षा और रोजगार पर वोट नहीं देंगे, जब तक आप अपने बच्चों के भविष्य के लिए वोट नहीं देंगे, तब तक सुधार नहीं हो सकता है। और लोग, लोगों को ये समझाने का प्रयास है। अब अगर मान लीजिए कि लोग समझ जाएं कि नहीं भाई हमें शिक्षा और रोजगार पर ही वोट देना है, तो उनके पास विकल्प भी होना चाहिए। तो वो विकल्प किसका होगा? वो विकल्प Prashant Kishor का नहीं होगा। मैं लोगों को बता रहा हूं कि भाई विकल्प आपको चाहिए तो आप मिलकर विकल्प बनाइए।
हम दूसरे दलों की मदद कर, यही तो मेरी पहचान है कि मैं दलों की मदद करता था, तो मैं अब लोगों की मदद कर रहा हूं कि आप लोग साथ में आइए, एक फॉर्मेशन बनाइए, उसको दल अगर आप कहना चाहते हैं तो दल कहिए, चुनाव लड़िए, चुनाव में मदद करेंगे।
सो इवेंचुअली ये प्लेटफॉर्म जो है अगर लोग चाहते हैं तो it can turn political, it will.
Not it can. पहले दिन मैंने कहा है कि सब जन सुराज की परिभाषा ही क्या दी गई है, समाज की मदद से एक नई राजनीतिक व्यवस्था बनाने का प्रयास, जिसमें दल तो बने लेकिन दल सही लोगों के साथ बने, समाज के लोग मिलकर बनाए, कोई व्यक्ति या, या कोई परिवार न बनाए, कोई उसका एक नेता ना हो, कोई उसका एक मालिक ना हो, बल्कि समाज के लोगों को उनकी भागीदारी से दल को बनाया जाए, सब लोग इसको मिलकर बनाएं और मिलकर चलाएं।
ठीक है, अब ये क्योंकि आपने
इसमें कोई सीक्रेट नहीं है कि दल बनेगा कि नहीं, वो पहले दिन मैंने घोषणा करी हुई है।
ठीक है, वो क्लियर हो गया। चलिए, लेकिन अब जैसे आप हम if we talk about the immediate future and the eventual future, right, आप एक लॉन्ग टर्म विजन के बारे में बात कर रहे हैं, मैं एक इमीडिएट फ्यूचर के बारे में बात कर रहा हूं जो है अगले एक साल में 2024 का चुनाव। इस तरीके का फॉर्मेशन, लोगों को जागरूक करना, ऐसे में आपकी स्पीच में बार बार ये कहना कि आपने हर नेता के बारे में कुछ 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 बोला, तो जाहिर सी बात है लोगों के पास वो विकल्प नहीं है, क्योंकि अगर वो हर चीज़ के बारे में सोचेंगे, they will be aware, then they will see that they don't have an option, फिर वो कहाँ जाएं?
बिल्कुल भाई, इसी नहीं, इसीलिए जब उनको लगेगा कि जो विकल्प है वो नहीं है, इसी के लिए तो उनको कह रहा हूं कि आप खड़े होइए, आप मिलकर विकल्प बनाइए। आपने कहा इमीडिएट और लॉन्ग टर्म, जो लोग मुझे जानते हैं थोड़ा बहुत भी, और मैं अपने आप को जैसे देखता हूं, मैं कोई शॉर्ट टर्म काम करता ही नहीं हूं।
हम्म
मैंने 10 साल संयुक्त राष्ट्र संघ में काम किया, उसके बाद 10 साल मैंने जो काम किया जिसको आप राजनीतिक रणनीतिकार, चुनाव प्रबंधक वगैरह सबसे सब जिसके लिए यूज करते हैं। अब मैंने तय किया है कि मैं वो काम को नहीं करूंगा, और ये आज नहीं तय किया है, 2 मई 2021 को लोग भूल गए हैं, 2 मई 2021 को आपके ही चैनल पर NDTV पर मैंने कहा कि अब मैं ये काम नहीं करूंगा।
I I remember that interview. नहीं करूंगा, I remember.
उसके बाद एक साल तक 2000, 2 मई 2021 से 2022 मई तक मैंने अपने लिए ये समय रखा सोचने विचारने का, सारे विकल्पों को जांचने परखने का कि मुझे जीवन में आगे क्या करना है। सब कुछ सोचने जांचने परखने के बाद मैंने ये तय किया कि मुझे बिहार आना है और ये नई व्यवस्था खड़ी करनी है। अब इसको करने में 2 बरस लगे, 20 बरस लगे, मैं करूंगा यही। अब 24 में चुनाव है, 25 में चुनाव है, पंचायत का चुनाव है, देश में क्या हो रहा है ये मेरा विषय नहीं है। मेरा विषय ये है कि मैंने बिहार की जनता को ये आश्वासन दिया है कि मैं, मुझे जो भगवान ने जो भी शक्ति बुद्धि दी है, सब कुछ जीवन में छोड़कर मैं इस चीज के लिए संकल्पित हूं कि मुझे बिहार में ये व्यवस्था खड़ी करनी है, बिहार को सुधारना है। और जब मैं ये काम कर रहा हूं, लग जाए कोई दिक्कत नहीं है, आपको क्या, मैं जिस, फिर मैं वही कहूँगा
नहीं तो अगर 20 20 20 साल लग जाएगा तो इतना आप ब्लूप्रिंट और रनवे लेकर के चल रहे हैं।
भाई, आप, मैं आपको फिर वही बात कह रहा हूँ, जिस पहचान को आप इतना ढिंढोरा लोग पीटते हैं, जिसकी वजह से लोग हमसे बात करते हैं, उस पहचान को बनाने में भी इतने ही बरस लगे हैं। आपने एक शब्द में, एक मिनट में कह दिया कि बंगाल में खेला होबे। बंगाल में मैं मई 2019 में गया हूँ और बंगाल का रिजल्ट आया है मई 2021 में, वहाँ दो बरस लगे। 2011 से मैंने वो काम शुरू किया जिसकी आप चर्चा कर रहे हैं और 2021 में मैंने उसको छोड़ा। उस पहचान को बनाने में 10 बरस लगा है। तो 10 बरस अगर जनसुराज को बनाने में, बिहार को सुधारने में लग जाए तो क्या दिक्कत है?
सिर्फ बिहारी को सुधारने में या आगे भी?
मेरा बिल्कुल, मेरा पूरा कमिटमेंट बिहार से है। मैंने जो पहला ट्वीट किया है 2 मई 2022 को, जिसमें मैंने जनसुराज की घोषणा की, उसमें लिखा है शुरुआत बिहार से। इसका मतलब यह है कि मैं बिहार में हूँ और बिहार में ही इसको करके दिखाऊंगा, और मैं उन लोगों में से नहीं हूँ जो बोलने में यकीन रखते हैं। मेरा यकीन यह है कि मैं इस काम को करूंगा। आप क्यों आए हैं? क्योंकि मैं इसको कर रहा हूं और इसको पूरी ईमानदारी और शुद्धता से कर रहा हूं। पदयात्रा तो होती ही रहती है, पूरे देश में लोग करते रहते हैं। ये पहली पदयात्रा है जो विशुद्ध पदयात्रा है। मैं 2 अक्टूबर से चलना मैंने शुरू किया है, तो उसके बाद से मैं गाड़ी पर मैंने पैर नहीं रखा है, मैं कोई एक दिन का मैंने छुट्टी नहीं लिया है, अपने घर नहीं गया हूँ, मैं गांव में ही रहता हूँ। मेरे लिए पदयात्रा नहीं, मैं तो यहीं रहता हूँ।
कंटेनर में रहते हैं क्या आप?
आप जहाँ बैठे यहीं रहते हैं, टेंट में रहते हैं, कंटेनर हमारे पास नहीं है। मैं आपको बता रहा हूँ कि इसका क्या फ़र्क है, क्योंकि मेरे लिए पदयात्रा कोई किलोमीटर का टारगेट नहीं है कि कितने किलोमीटर चलना है। मेरे लिए ये भी कोई टारगेट नहीं कि इसको कितने दिन में करना है। आप देख रहे हैं कि छः महीने से मैं चल रहा हूँ और छः महीने में मैं सिर्फ चार जिले कर पाया हूँ, क्योंकि मुझे गांव-गांव जाना है और मुझे इसको करने में डेढ़ बरस लग जाए, दो बरस लग जाए, मुझे कोई चिंता ही नहीं है। लोगों को ज़्यादा चिंता है कि कब पूरा होगा। मैं कह रहा हूँ कि उसका कोई लक्ष्य ही नहीं है। मैं नहीं जानता हूँ कि ये पदयात्रा 6000 किलोमीटर पर ख़त्म होगी या 8000 पर ख़त्म होगी। मुझे नहीं मालूम है कि ये एक साल में पूरा होगा कि डेढ़ साल में। मुझे ये मालूम है कि मुझे पूरे बिहार में इसको करना है, ईमानदारी और शुद्धता से करना है। पदयात्रा सिर्फ एक माध्यम है। पदयात्रा on its own has got no value for me. मुझे कोई पुलिस में भर्ती तो होना नहीं है, मुझे कोई Guinness book of world record में ये नहीं बनाना है कि मैं कितना किलोमीटर पैदल चल सकता हूँ। मुझे पदयात्रा के जरिए गांव में जाकर रहना है, बिहार को एकदम जमीनी स्तर पर समझना है और उन लोगों को साथ में लाना है जो बिहार को समझते हैं, जो यहाँ के ज़मीन से जुड़े हुए हैं, जिनमें ये काबिलियत है, जज्बा है कि नहीं बिहार जो आज देश का सबसे गरीब और पिछड़ा राज्य है, यहाँ एक ऐसी व्यवस्था बनाई जाए जिससे बिहार में भी समृद्धि आए, बिहार के बच्चों का भविष्य सुधरे, और उसके लिए ही ये पूरा प्रयास है।
एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहता था, ये जो आप जो भाषण बोलते हैं उसमें तमाम और भी क्लिप्स सोशल मीडिया पर मैंने देखी, आप नेताओं के एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस पर टिप्पणी करते हैं कि नौवीं पास या दसवीं पास जो है वो आपका नेता अब आप तय कर लीजिए होना चाहिए।
नहीं, बिल्कुल नहीं नहीं, आपने पूरी टिप्पणी सुनी नहीं, मैं उल्टी बात कह रहा हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि बिहार में तेजस्वी यादव के नाम पे मैं कहता हूँ कि भाई लालू जी के लड़के हैं, यही उनकी पहचान है, और वो दसवीं फेल है, दसवां पास नहीं किया उन्होंने, और वो मुख्यमंत्री की रेस में हैं, उप मुख्यमंत्री हैं, मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं। तो मैं लोगों को ये बता रहा हूँ कि भाई वो बने मुख्यमंत्री, कोई दिक्कत नहीं है। लोकतंत्र में कोई भी आदमी जो पहली क्लास नहीं पढ़ा है वो भी मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री बन सकता है, क्वालिफिकेशन तो कोई क्राइटेरिया है नहीं। मैं लोगों को ये बता रहा हूँ कि जो नौवां पास नहीं है वो भी मुख्यमंत्री बन सकता है, और आप उसकी चिंता में पड़े हुए हैं कि वो बने या ना बने, जबकि आपका बच्चा ग्रेजुएशन कर लिया, एमए कर लिया और अपने घर में बेरोजगार बैठा है, उसको चपरासी की नौकरी भी नहीं मिल रही है और आपको अपने बच्चे की चिंता नहीं है। तो ये जो पूरा अभियान है, हम तो लोगों को यही बता रहे हैं कि आप अपने और अपने बच्चे की चिंता कीजिए। नेता अपने और अपने बच्चे की चिंता कर रहा है, नेता कोई जात की राजनीति नहीं कर रहा है, मैंने ये भी कहा, आपने सुना होगा। नेता धर्म की राजनीति नहीं कर रहा है, नेता अपनी चिंता कर रहा है, अपने बच्चे की चिंता कर रहा है। मतदाता होने के नाते, नागरिक होने के नाते ये आपकी हमारी जिम्मेवारी है कि हम भी अपने और अपने बच्चों की चिंता करें।
Fair enough. But there is a sense, uh, and I was speaking to a lot of people in the Bihar establishment, and they feel that this is a sort of a, uh, you know, for the lack of another polite word, a sort of a hit job against the government, uh, against this establishment.
ये हिट जॉब क्या है भाई? देखिए, आप सुनिए, तेजस्वी तेजस्वी यादव तेजस्वी यादव लालू जी के लड़के हैं, तो मैं अगर कह रहा हूं कि उनकी पहचान यह है कि लालू जी के लड़के हैं, तो इसमें हिट जॉब क्या है?
कि आप जो हैं वो हाँ।
मैं मैं एक डॉक्टर का लड़का हूं, तो मेरे पिताजी तो डॉक्टर ही रहेंगे ना, इसमें हिट जॉब क्या है? मेरे बाबा मान लीजिए कि बैलगाड़ी चलाते थे या मजदूर थे, अगर कोई कहता है भी ये मजदूर, इनके बाबा मजदूर थे, तो इसमें हिट जॉब क्या है? वो तो सच्चाई है।
पर इतनी कटुता वाली आलोचना आप नरेंद्र मोदी की करते हैं क्या?
मैं सबकी, मैं किसी की आलोचना नहीं कर रहा हूं, आपने मेरा भाषण सुना ही नहीं। मैं अपना भाषण शुरू करता हूं इस बात से कि बिहार में जिस नेता ने, जिस दल ने भी जो काम किया या करने का दावा कर रहा है, हम सबको सही मान लेते हैं, सबको उसके लिए साधुवाद भी कर देते हैं। मान लीजिए कि कांग्रेस ने यहाँ बहुत काम किया तीस चालीस सालों में, मान लीजिए कि लालू जी ने सामाजिक न्याय कर दिया, यही तो वो दावा करते हैं। मान लीजिए कि नीतीश जी के सुशासन से बिहार का विकास भी हो गया, सड़क बन गई, बिजली आ गई। लेकिन अगर सबके काम को, सबके दावों को सही भी मान लें, तो भी आज भारत में कोई इस बात से इनकार तो कर नहीं सकता है कि बिहार देश का सबसे गरीब और पिछड़ा राज्य है। तो मैं लोगों को ये बता रहा हूं कि जिस रास्ते पर हम लोग चलकर आ रहे हैं, इस रास्ते से चलकर तो बिहार को समृद्ध और बेहतर नहीं बनाया जा सकता है। इससे और बेहतर प्रयास की जरूरत है, और वो प्रयास अगर करना है तो उसके लिए कोई व्यक्ति, Prashant Kishor या कोई लालू यादव, कोई नीतीश कुमार मोदी इसको नहीं कर सकते हैं। ये कहीं ना कहीं जो समाज के में लोग हैं उनको मिलकर करना पड़ेगा।
पर समाज के ही लोग उनके समर्थक भी हैं ना। See who are their followers
बिल्कुल, तो उनके समर्थकों के सामने ही तो कह रहा हूं, और उनके समर्थक ताली बजा रहे हैं, आप सुन रहे हैं। भाई ये कोई हमारे समर्थक थोड़ी है, हमारा तो कोई दल नहीं है। जो लोग भी बैठे हुए हैं वो तो हर दल के लोग हैं। जिन गांव में मैं जा रहा हूं उसमें हर गांव में लोगों, पार्टियों के कार्यकर्ता हैं, समर्थक हैं, वही लोग तो ताली बजा रहे हैं।
do you encounter these political workers
भैया हर दिन मैं, आई इनकाउंटर मैं कह रहा हूँ सुबह से शाम तक जो लोग मेरे से मिल रहे हैं वो तो किसी ना किसी दल के समर्थक हैं, कार्यकर्ता हैं, क्योंकि हमारा तो कोई दल है नहीं। आप यहाँ बाहर जाएंगे, सौ लोगों से मिलेंगे तो वो कोई आरजेडी का होगा, कोई जदयू का होगा, कोई कांग्रेस का होगा, कोई Bhajpa का होगा।
No, but then how do you respond to this criticism कि आप जिस विद्युत गति से या तीव्रता से एक तेजस्वी यादव या एक नीतीश कुमार को अटैक करते हैं, उस तरीके से शायद नरेंद्र मोदी और अमित शाह को नहीं अटैक करते।
आपने सुना ही नहीं, आपने सुना नहीं। मैं, मेरा अपना स्वभाव ये है कि मैं बिहार में जब नहीं था तो मैंने, अगर आप मुझे कोई एक भी बाइट दिखा दीजिए जहां मैंने तेजस्वी यादव, लालू यादव और नीतीश कुमार पर कोई टिप्पणी की हो। मैं उस समय अगर देश की राजनीति से जुड़ा हुआ तो देश की राजनीति पर टीका टिप्पणी करता था। अब अगर आज मैं बिहार में हूँ तो बिहार के परिप्रेक्ष्य में ही कॉन्टेक्ट बोलूँगा, मैं केरल पे बोलूँगा नहीं, मैं बोलता ही नहीं हूँ, ये मेरा स्वभाव नहीं है। दूसरी बात, मोदी जी की का जो क्रिटिसिज्म है वो सबसे ज़्यादा मैं कर रहा हूँ, आपने मेरे मंच से अभी सुना होगा। लेकिन बिहार के संदर्भ में मोदी जी क्या कर रहे हैं दूसरे जगह, इससे मुझे मतलब नहीं है। मुझे मतलब इससे है कि मोदी जी को वोट देने से, मोदी जी के समर्थकों ने जो जिस सोच से मोदी जी का यहाँ को वोट दिया है, क्या उससे बिहार को फायदा हुआ कि नहीं, मैं बात वो रोज बता रहा हूँ। आप सुन ही नहीं रहे तो आप सुनना नहीं चाहते हैं। जब अगर आप उसको सुनना ही नहीं चाहेंगे, बिहार में फैक्ट्री नहीं लगी, ये मैं बोल रहा हूँ। बिहार में विकास के लिए मोदी जी ने कोई विशेष प्रयास नहीं किया, ये मैं बोल रहा हूँ। बिहार में मोदी जी ने अभी तक विकास के लिए एक समीक्षा बैठक तक नहीं की है, ये मैं बोल रहा हूँ। बिहार में, बिहार के लड़के जाकर सूरत में मजदूरी कर रहे हैं, ये मैं बोल रहा हूँ। तो ये क्या लालू और नीतीश के खिलाफ है? लेकिन मोदी जी देश के प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने बिहार के लिए कुछ नहीं किया, ये सच्चाई है। तो उतनी ही बड़ी सच्चाई ये भी है कि पिछले बत्तीस तैंतीस साल से लालू जी और नीतीश जी ही ये चला रहे हैं यहाँ सरकार। तो आप ये कह रहे हैं कि मैं मोदी जी पर अटैक करूं, इनको मोदी जी की बात करूं और इनको इनकी बात ना करूं। मेरे लिए जित जिन लोगों ने भी यहाँ काम किया है सबका सम्मान है, मेरा कोई दल से मतलब ही नहीं है। मैं बिहार की जनता से शिकायत कर रहा हूँ। अगर आप मेरे भाषणों को सुनेंगे, मैं तो जनता को लताड़ रहा हूँ, मैं तो उनको बोल रहा हूँ भाई कि आपसे गलती हो रही है। अगर मोदी जी नहीं काम कर रहे हैं तो मोदी जी की गलती नहीं है, ये गलती हमारी आपकी है कि हम वो काम नहीं कर रहे हैं, फिर भी हम वोट दे रहे हैं।
ये बताइए प्रशांत जी, ये सारे नेता हैं, ये आपने यहाँ के जो रीजनल लीडरशिप है उसके बारे में आपने बता दिया, बिहार के संदर्भ में उनके बारे में आप जिक्र कर रहे हैं, नेशनल लीडर्स जो हैं उन्होंने क्या किया है उसके बारे में भी आप मंच से बात कर रहे हैं। अब ये नेशनल लीडर्स बिहार वापस आने लगेंगे, 2024 का चुनाव होगा। इसके चलते मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि एक जो पर्सनैलिटी और कल्ट वॉर राहुल गांधी और नरेंद्र मोदी के बीच में चल रही है,
वो मेरा विषय नहीं है। मेरा विषय नहीं है कि देश में क्या चल रहा है।
पर पर आपको नहीं लगता लोगों को ये मैटर करता है?
मैं मैं जब बंगाल का नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ, नहीं करता जी। मैं बंगाल में चुनाव करा रहा था तो मेरा विषय बंगाल था।
मैं जो काम लेता हूँ, मेरा अपना काम करने का तरीका है, सही है गलत है वो आपको आकलन करना है। मैं जो काम लेता हूँ मुझे उसको ईमानदारी से, शुद्धता से, अपनी पूरी ताकत से करना है। मैं बिहार आया हूँ, ये अभियान मैंने शुरू किया है समाज को जगाने समझाने का। अब केरल में क्या हो रहा है, देश में क्या हो रहा है, मैं इतना बड़ा आदमी हूँ नहीं। वो लोग जो बड़े लोग हैं, जिन जो कोई पक्ष, कोई सत्ता में है कोई विपक्ष में है, मैं तो ना सत्ता में हूँ ना मैं विपक्ष में हूँ, मेरा कोई दल है नहीं, मेरी मैं कोई पार, मेंबर पार्लियामेंट हूँ नहीं, मैं कोई एमपी विधायक हूँ नहीं, मैं तो मुखिया सरपंच भी नहीं हूँ। मैं एक नागरिक होने के नाते भगवान ने मुझे जो शक्ति बुद्धि दी है मैं अपने स्तर से प्रयास कर रहा हूँ। बाकी देश में सत्ता में विपक्ष में क्या हो रहा है उस पर मैं टीका टिप्पणी कर सकता हूँ, उसकी मुझे जानकारी हो सकती है, लेकिन मैं उसमें स्टेक होल्डर नहीं हूँ।
नहीं, बतौर स्टेक होल्डर नहीं, लेकिन विदेश में जाकर के भाषण देना, आपको नहीं लगता है कि ये चीज़ अगर एक नैरेटिव की तरह बिल्ड करा कराया जा रहा है तो उसका इम्पैक्ट ग्राउंड पर है या नहीं?
अरे मेरे भाई, इस मतलब कांग्रेस कांग्रेस इतनी पुरानी पार्टी है, उसमें इतने बड़े बड़े विद्वान बैठे हुए हैं, उनको किसी Prashant Kishor जैसे साधारण बिहार के लड़के से सलाह लेने की क्या जरूरत है? मेरी क्या बिसात है कि मैं राहुल गांधी पर टिप्पणी करूं, मोदी जी पर टिप्पणी करूं? मैं उन पर टिप्पणी उतनी ही करता हूं जो बिहार से संबंधित है। उनको विदेश में क्या बोलना चाहिए, देश में क्या बोलना चाहिए, इसको बताने समझाने आकलन करने के लिए तो बहुतेरे लोग बैठे हुए हैं। Prashant Kishor की उसमें क्या भूमिका है?
नहीं, the reason why I ask you because you know it's a bit rich when you say that मैं बिहार तक ही सीमित हूँ। Your affiliation is still there with many many governments.
बिल्कुल सीमित हूं। आपने नहीं नहीं, अरे वो ठीक बात है, मैं यही कह रहा हूं कि जब नहीं मेरे मेरे भाई ऐसा है, जब मैं आके यहाँ मान लीजिए कि ये चुनावी रणनीति का काम करता था तो यूएन वाले आकर मेरे से सलाह थोड़ी ना ले रहे हैं।
अब जैसे वाईएसआर कांग्रेस है।
जब मैं यूएन में काम करता था तब यूएन का काम करता था, अब मैं आकर जनसुराज कर रहा हूं। आप बिहार के संदर्भ में जितने सवाल पूछने हैं पूछिए, देश के संबंध में पूछिएगा मुझे बोलने में दिक्कत नहीं है, लेकिन वो मेरा जो वक्तव्य है वो एक सामान्य नागरिक का आकलन है। मैं मेरी भूमिका नहीं देखता हूं कि मुझे विपक्ष को या पक्ष को, सत्ता को या विपक्ष को सलाह देना है। ना वो मेरे से सलाह मांग रहे हैं, ना मैं देना चाहता हूं और ना मेरी ऐसी कोई भूमिका है।
और विपक्षी एकता पर आप क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, विपक्षी एकता पर मैं इतना ही कहूंगा कि मैंने पहले जो कहा है उसको दोहरा देता हूं कि ये फसाद है। आप दलों को और नेताओं को एक साथ लाकर एकता नहीं बना सकते हैं, उससे आप भाजपा को चुनौती नहीं दे सकते हैं। अगर आपको भाजपा को चुनौती देना है तो पहले आपको समझना है कि भाजपा की ताकत क्या है। भाजपा की ताकत है हिंदुत्व, राष्ट्रवाद और लाभार्थी। ये त्रिस्तरीय उन्होंने एक तरह से किले का निर्माण किया है, जिसमें सबसे बड़ा, सबसे बड़ी ताकत उनके लिए हिंदुत्व है जो विचारधारा है, दूसरा राष्ट्रवाद है और तीसरा लाभार्थी है। जो लोग भी भाजपा से चुनाव लड़ना चाहते हैं, उनसे उनको चुनौती देना चाहते हैं, उनको कहीं ना कहीं इस तीन में से दो चीज़ को तो बेटर करना पड़ेगा। अब आप दलों को साथ में लाकर करें, खुद का दल बनाकर कर लें, जिस जिस जो भी प्रयास करें, जब तक आप तीनों को भेदिएगा नहीं तब तक आपको चुनावी सफलता मिलने की संभावना मेरी नज़र में कम है।
हम्म और ये क्या हो रहा है ये प्रयास विपक्षी एकता को लेकर के?
नहीं नहीं हो रहा, नहीं, अगर अगर होता तो जीत ही जाते।
हाँ।
अगर आपका ये सवाल है कि क्या इसको किया जा सकता है तो बिल्कुल।
क्योंकि आप बिहार की बात करें ना, मैं बिहार के संदर्भ में पूछ लूं, 2015 में एक महागठबंधन हुआ और वो बहुत सक्सेसफुल।
तो भैया महागठबंधन सिर्फ दलों का गठबंधन नहीं है, यही तो आप लोग को मतलब महागठबंधन पहली बार शब्द ही मैंने लिखा है, उससे पहले तो आपको हमको इस देश में गठबंधन शब्द था। महागठबंधन शब्द 2015 में पहली बार Prashant Kishor ने लिखा। महागठबंधन आपको ये दिख रहा है कि दलों का गठबंधन था, मेरी समझ से वो सिर्फ दलों का गठबंधन नहीं था, वो विचारधाराओं का गठबंधन था, उसमें नेता तय था, उसमें सात निश्चय का प्रोग्राम था, उसको घर घर पहुंचाया गया था, तब उसको सफलता मिली। 2015 का महागठबंधन बिहार का आपको याद है, लेकिन 2015 के बाद जितने लोगों ने भी वही प्रयास दूसरे जगह करने की कोशिश किए, हर जगह महागठबंधन को हारना पड़ा। इसलिए कि जब तक आप, जो मैंने कहा ये तीन विचारधारा के आधार पर बीजेपी को चुनौती नहीं देंगे, जब तक उनको राष्ट्रवाद पर नहीं हराएंगे, जब तक उनके लाभार्थियों का जो वेलफेयरिस्ट मॉडल है उसको नहीं चुनौती देंगे, तब तक आप उनको चुनाव नहीं हरा सकते हैं।
अब आप विचारधारा की बात कर रहे हैं और जब मैंने विचारधारा का सवाल पूछा तो आपने ये बोला कि विचारधारा मैटर नहीं करती, लोगों के मुद्दे मैटर।
किसने कहा कि मैं मैटर नहीं करती? मैंने ये कहा, आप फिर वही बात अपने स्क्रिप्ट, मैंने कहा विचारधारा होना बहुत जरूरी है, लेकिन विचारधारा के नाम पर, विचारधारा के नाम पर अंधभक्त होना गलत है।
तो जन सुराज की विचारधारा बता दीजिए।
मैं अब आप दूसरा सवाल ये पूछ रहे हैं कि भाजपा की विचारधारा को चुनौती कैसे दी जा सकती है, अगर सवाल आपका ये है,
हम्म, मेरा ये भी सवाल है कि आपका जो ये जन सुराज अभियान है, what is your ideology?
बिल्कुल मेरी आइडियोलॉजी यही है जो गांधी की आइडियोलॉजी है, उस पर लिखा हुआ है, आपको सामने दिख रहा है, लेकिन आपको उसको पढ़ना नहीं है। आपको आइडियोलॉजी कांग्रेस और भाजपा की आइडियोलॉजी के खेमे में दिखना है कि आपकी आइडियोलॉजी भाजपा की है कि कांग्रेस की है। आपको वो आइडियोलॉजी दिख रही है और आपको ये समझ में नहीं आ रहा है कि उससे आपको कोई सफलता मिलने वाली नहीं है। आपको दिखता है कि एक भाजपा की आइडियोलॉजी है और बाकी जितने लोग हैं वो सब लोग एक कोई आइडियोलॉजी जिसको आप कांग्रेस या गैर भाजपा आइडियोलॉजी मान लिए हैं। ये आपकी समझ का फेर है। भाजपा को 38% वोट मिला है, 62% लोगों ने इस देश में भाजपा को वोट नहीं किया है। तो आप उसको दलों के फॉर्मेशन में देखते हैं, मैं उसको विचारधाराओं के फॉर्मेशन में देखता हूं। ये कौन लोग हैं जो भाजपा को वोट नहीं दे रहे हैं? वो गांधीवादी लोग हैं, वो अम्बेडकराइट्स हैं, वो सोशलिस्ट हैं, वो कम्युनिस्ट हैं। इन चारों विचारधाराओं को आप मिला देंगे तो आप भाजपा की विचारधारा को चुनौती दे सकते हैं।
आपका चक्कर यह है कि आपको दलों को मिलाने में इंटरेस्ट है, क्योंकि आप वही समझते हैं, क्योंकि न्यूज़ वही बनाता है कि भैया ये कौन नेता आ गया, कौन किसके यहाँ, सुनिए, किसके यहाँ चाय किसने पी, किसके यहाँ आज खाना हुआ, किसने प्रेस में बाइट दिया, और आप इसको चलाते रहिएगा।
You know, हाँ,
जो लोग बनाने का प्रयास कर रहे हैं उनको कभी सफलता नहीं मिलेगी लंबे समय तक। आप एक दो चुनाव अपवाद के तौर पर जीत सकते हैं, लेकिन अस्थायी तौर पर अगर आपको चुनौती देनी है, अगर आप उस चीज़ को समझना चाहते हैं मेरे नज़रिए से, तो आपको विचारधाराओं का कोलिशन बनाना पड़ेगा जिसमें गांधीवादी, अम्बेडकराइट, सोशलिस्ट और कम्युनिस्ट साथ में साथ में आए और ये हिंदुत्ववादी जो विचारधारा है इसके साथ लोहा ले सकें। अगर आप वो समझना चाह रहे हैं, आप समझना ही नहीं चाह रहे हैं, आप ये कह रहे हैं राहुल गांधी के साथ कौन आएगा कौन नहीं आएगा, तो वो डिबेट तो रोज चल ही रहा है, उसके लिए आप हमारा समय क्यों वेस्ट कर रहे हैं?
you know, Prashant ji, through the course of this interview, uh, I noticed one thing. I've heard your uh, interviews in the past also. It appears to me that uh, uh, you've become a little aggressive and uh, perhaps a little bitter in your commentary.
आप, आपको आपको आइडिया ही नहीं है मैं कितना एग्रेसिव हूँ पहले से। लोग तो मुझे बताता है बताते हैं कि मैंने जीवन में सब छोड़ दिया, बहुत सॉफ्ट हो गया हूँ, क्योंकि आप मेरे पहली बार आप मुझे इंटरव्यू कर रहे हैं।
अच्छा,
यहाँ पर सो कॉल जितने एग्रेसिव इंटरव्यू करने वाले इस इस देश में है, सबसे मैंने इंटरव्यू किया है। आप मैं एग्रेसिव इसलिए हो रहा हूँ कि जो सवाल आप पूछ रहे हैं उसका जवाब आप वो सुनना चाहते हैं जो आपके दिमाग में पहले से है। मैं जो बताऊंगा वो आपको अलग होगा, वो आपको दूसरे जगह सुनने को मिलेगा नहीं, लेकिन आप सुनना वही चाहते हैं।
पर मैं आपकी बात सुन रहा हूँ.
नहीं, आप सुन नहीं रहे हैं, आपका उसमें यकीन ही नहीं है। आप लोग समझ रहे हैं मैं बेवकूफ हूं। देखिए, मैं बंगाल मैं, मैं आपको बता रहा हूं मीडिया क्या गलती करती है।
You are deciding this on my behalf.
बंगाल में मैंने बंगाल में सारी मीडिया ने कहा बीजेपी जीत रही है, इसलिए नहीं कि मीडिया के लोगों को समझ नहीं है, इसलिए कि उन मैं मीडिया के लोगों को मैंने बताया कि भाई बंगाल हम इसलिए जीत रहे हैं क्योंकि दीदी के बोलों में पचहत्तर लाख लोगों ने मुझे बताया है एक साल में कि क्या उनकी परेशानी है, और दुआरे सरकार एक कार्यक्रम है जिसके तहत मैं तीन करोड़ लोगों का समस्या का निदान कर रहा हूँ। मीडिया वाले उसको सुनते भी हैं जैसे आप सुन रहे हैं, लेकिन उस पर उसका कोई इंटरेस्ट नहीं है। फिर वो सवाल करता अच्छा शुभेंदु अधिकारी छोड़कर चले गए, उस पर क्या कहना है, क्योंकि आपको विषय की विषय पर इंटरेस्ट नहीं है, आपको हेडलाइन चाहिए कि अरे भाई टीएमसी तो सारे लीडर चले गए छोड़ के, आप कैसे जीतिएगा। मैं तो पूरे साल भर ये बता रहा था कि क्यों बंगाल में भाजपा हारेगी, कैसे टीएमसी जीतेगी, आपका उसमें इंटरेस्ट नहीं है क्योंकि वो ग्लैमरस नहीं है, वो चीज हेडलाइन नहीं बनाता है। हेडलाइन तो ये बनाता है कि कितने टीएमसी के लोग भाजपा में ज्वाइन कर गए, कितने भाजपा के लोग जाके टीएमसी ज्वाइन कर गए। मैं ये कह रहा हूं कि बंगाल का चुनाव टीएमसी इसलिए जीत रही है कि द्वारे सरकार हुआ जिसमें दो करोड़ लोगों की समस्या का समाधान किया गया, और ऐसा नहीं कि ये कोई सीक्रेट सीक्रेटली किया गया, ये तो हर पंचायत में किया गया।
हर मीडिया वाले को मैंने बताया, सबने आपकी तरह सुना भी, जैसे आप सुन रहे हैं, लेकिन आपका उसमें कोई यकीन नहीं है।
नहीं नहीं, सबने सबने आपकी बात का हेडलाइन भी बनाया है कि 200 पार होगा, बीजेपी 100 के नीचे रहेगी।
ना ना ना, देखिए यही बात, यही यही बात आपको दोस्त, अरे मेरे भाई यही बात है ना, आप मीडिया को वही समझ है कि 200 पार होगा, उसको ये नहीं समझ होगा कि 200 पार क्यों होगा।
ये तो आपके शब्द हैं।
यही तो फर्क है फिर मीडिया में और मुझमें कि मैं आपको ये बता रहा हूं कि 200 पार क्यों होगा, उसमें आपकी रुचि नहीं है। आपकी रुचि है कि मैं बताऊं कि भाजपा को कौन हराएगा। मैं आपको बता रहा हूं कि जो भी हराएगा वो कैसे हरा सकता है वो समझिए। जब तक आप वो नहीं समझिएगा तब तक आप ऐसे अंधेरे में तीर चलाते रहिएगा, जो आपके न्यूज़ डिबेट के लिए डेली ठीक है, लेकिन उससे आप हरा नहीं पाइएगा। अगर जिसको हराना है उसको तो सोच समझकर कोई सोची समझी रणनीति बनाकर उस पर प्रयास करना होगा, और वो जो प्रयास है वो लंबा प्रयास है, वो रोज का न्यूज नहीं है। आप इतिहास को बताने में इंटरेस्ट रखते हैं, इतिहास बनाने वाले आप नहीं हैं। मीडिया तो ये बताती है कि भाई गांधी जी ने ये आंदोलन किया, आंदोलन तो डेढ़ बरस में हुआ, दो बरस में हुआ, तीन बरस में हुआ, उसमें आपका डेली में थोड़ी ना इंटरेस्ट है। आपका इंटरेस्ट है कि आंदोलन हुआ, सफल हुआ या विफल हुआ, इसलिए ये फर्क है। और इसलिए आपको लग रहा है कि मैं, मैं आपको अपना पर्सपेक्टिव दे रहा हूं जो कि मेरी समझ से सही पर्सपेक्टिव है। भाजपा को हराने के लिए क्या करना चाहिए वो मैं बता रहा हूं। आप मेरे से ये सुनना चाह रहे हैं कि कौन हराएगा, ये नाम बता दीजिए।
मेरा एक आखिरी सवाल, और this is about Prashant Kishor the person. मुझे याद है जब आप ये जन सुराज प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने की और आपने बताया that you are going to walk these many kilometres. आप ये बता रहे हैं कि आपने इसकी योजना काफ़ी टाइम से और एनडीटीवी पर ही, मुझे याद है आपने वो इंटरव्यू दे करके बोला था कि अब मैं कुछ और करूंगा। But after that interview I also remember that you presented a, if I am not mistaken, a 600 slide presentation to the Congress party also कि कैसे ग्रैंड ओल्ड पार्टी रिवाइव हो। तो एक हफ्ते पहले तक आप कांग्रेस पार्टी रिवाइव कर रहे हैं, हफ्ते भर बाद अपना आप जन सुराज कर देते हैं।
देखिए फिर, फिर, फिर वही बात है पर्सपेक्टिव का।
हाँ,
पहली बात कि मैंने ये कहा, मैं आपको बता रहा हूं, ठीक बात, नहीं ठीक बात,
मैं आपको अपना असेसमेंट बता दूं, it appeared that Prashant Kishor was suffering from an existential crisis कि मैं क्या करूं।
ठीक है, अरे ठीक है, संभव है, मान ले कि मेरे को एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस ही है तो मैं तो खुश हूं यहां पर, आप क्यों परेशान हो रहे हैं मेरे लिए? मैंने आपको बताया कि 2 मई 2021 को मैंने घोषणा की कि मैं ये काम अब जीवन में नहीं करना चाहता हूं। उसके बाद मैंने एक साल अपने लिए सो कॉल्ड एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस ही मान लीजिए कि मुझे नहीं पता है कि जीवन में क्या करना है, मैं तो खुद ही स्वीकार कर रहा हूं, आप क्या बताएंगे कि मुझे जीवन में क्या करना है, ये सोचने समझने के लिए हमने रखा। और उस एक साल में मैंने सारे विकल्प, सारे ऑप्शंस पे विचार किया, उसको एक्सप्लोर किया, क्योंकि मेरा अपना स्वभाव है कि काम करने से पहले सब चीज़ को जांच परख देख समझ लीजिए, उसके बाद निर्णय लीजिए। जिस कांग्रेस के प्रेजेंटेशन की बात कर रहे हैं बिल्कुल सही बात है, वो कोई कमरे के अंदर तो हुआ नहीं, एकदम छुप मीडिया के सामने हुआ।
कांग्रेस को भी मैंने यही बताया जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि भाई अगर चुनाव लड़ने के नज़रिए से आप हमारी हमसे जुड़ना चाह रहे हैं या हमको जोड़ना चाह रहे हैं तो उससे कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि आप वैसे नहीं हरा सकते हैं। अगर आपको हराना है तो विचारधारा के आधार पर ग्रास रूट स्तर पर आपको अगले पाँच साल दस साल के लिए काम करना पड़ेगा। जिस प्रेजेंटेशन की आप बात कर रहे हैं उस प्रेजेंटेशन का जो टाइटल था, 600 स्लाइड था कि नहीं, क्या लिखा था वो छोड़ दीजिए, regeneration of Congress, reincarnation of Congress, Congress को पुनर्जीवित करने का अभियान था वो प्रेजेंटेशन। कांग्रेस को पुनर्जीवित करने के जो मेरी समझ थी मैंने रखा। ये नहीं कहा कि 24 में कांग्रेस कैसे जीतेगी, मैंने ये कहा था कि कांग्रेस को पुनर्जीवित करने के लिए ये ये काम होने चाहिए। उन्होंने सुना, समझा, उसको एक्सेप्ट भी किया। उन्होंने मुझे कहा कि आप इसको आकर कीजिए। जिस तरह से वो उसको करना चाहते थे उससे हमारी सहमति नहीं थी, तो मैंने उसको पोलाइटली मना कर दिया। उन्होंने मुझे बुलाया, मेरी बात सुनी, इसके लिए उनका धन्यवाद कर दिया। ये उनका प्रीरोगेटिव है और मेरा प्रीरोगेटिव है कि आपने कोई ऑफर दिया, मैं उसको मानूं या ना मानूं। मैंने उसको नहीं मा, माना और जो नहीं माने तो मैं यहाँ वापस आया हूँ और बिहार में काम कर रहा हूँ। आपको ये कैसे पता है? शायद मैंने यही सुझाव उनको दिया हो कि पूरे देश में यही काम आप कीजिए। मैं एक दिन कांग्रेस का तो, तो मैं आपको बता रहा हूं कि भाई उनको बताया था कि ग्रास रूट पर कांग्रेस को इसी, मैं यहाँ क्या कह रहा हूं कि आप जाके मेरे भाषण को सुनिए कि बिहार में जन सुराज आज़ादी से पहले जो कांग्रेस थी, महात्मा गांधी की कांग्रेस, उसको पुनर्जीवित करने का अभियान था, अभियान है।
अब वो तो मैं कैसे जानूँगा, वो तो आपकी उनसे प्राइवेट बात है।
तो यही बात उनको भी बताया था हमने कि आप विचारधारा के आधार पर, ग्रास रूट के आधार पर समाज को जोड़कर कांग्रेस को पुनर्जीवित कीजिए, चुनाव आप अपने आप जीत जाइएगा।
So you know Prashant ji, uh, something that you are doing in Bihar, something very similar the Congress party has done uh, throughout the country. They uh, undertook a Bharat Jodo Yatra.
नहीं नहीं, ये बिल्कुल अलग है, ये ये बिल्कुल अलग बात है, बिल्कुल कोई समानता इसमें नहीं है।
क्या समानताएं और क्या फर्क है?
भाई छह महीने, भाई पैदल चलना ही खाली बात नहीं है ना।
अरे वो भी पैदल चले हैं।
मैंने आपको पहले कहा कि इसमें पैदल चलने की कोई भूमिका ही नहीं है। छह महीने में भारत जोड़ो यात्रा जो एक बड़ा प्रयास है उनकी कांग्रेस के नज़र से, छह महीने में आप पूरा भारत घूम के आए। आपने अपने हिसाब से बहुत सफल कैंपेन भी किया, बहुत लोगों ने उसकी तारीफ भी की, कुछ लोगों ने उसका आल, के आलोच की लोगों ने आलोचना भी की। छह महीने में हम चार डिस्ट्रिक्ट में हैं, तो फर्क तो आपको अपने आप समझ में आना चाहिए कि कुछ तो ऐसा मैं कर, आखिर चल मैं भी रहा हूँ बीस किलोमीटर, तो मैं बीस किलोमीटर कहाँ चल रहा हूँ कि छह महीने में मैं चार ही जिले में हूँ। छह महीने में लोग पूरा देश चल गए। तो बेसिक फर्क तो ये है, क्योंकि मेरे लिए पैदल चलना अभियान नहीं है, मेरे लिए यात्रा अभियान नहीं है, मेरे लिए समाज को समझना, समाज को जोड़ना वो अभियान है। वो कांग्रेस पार्टी को रिवाइव करने का अभियान है। जन सुराज एक नई व्यवस्था बनाने का अभियान है। दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। जन जो भारत, भारत जोड़ो यात्रा है वो पार्टी के इलेक्टोरल फॉर्चून को बेहतर करने का प्रयास है, और मेरे पास कोई दल ही नहीं है।
आप कितने कॉन्फिडेंट हैं Prashant ji that this will work?
मैं कॉन्फिडेंट हूँ या नहीं, इससे क्या फ़र्क पड़ता है? अगर मैं कॉन्फिडेंट नहीं हूँ तो मैं कर क्यों रहा हूँ?
नहीं, अब शुरू, अब इसकी इसकी अगुवाई आप कर रहे हैं तो इस वजह से मैं ये सवाल पूछ रहा हूँ।
भैया आप, अरे भैया आप आप ये समझिए कि मैं अपने जीवन का सब कुछ छोड़ के अगर ये काम कर रहा हूँ तो मेरा अगर कन्विक्शन नहीं है इस चीज़ में तो मैं करूँगा क्यों? कॉन्फिडेंस की बात तो मैं करता नहीं हूँ, मैं ओवर कॉन्फिडेंट लोगों में से नहीं हूँ, मैं उन, मैं सबसे अंडर कॉन्फिडेंट आदमी हूँ चुनाव परिणाम से पहले। लड़ाई से पहले मैं बहुत अंडर कॉन्फिडेंट रहता हूँ, कंजर्वेटिव रहता हूँ। तभी लड़ाई का दिन, जिस दिन रिजल्ट आता है उस दिन मैं विजयी होके आता हूँ और जो ओवर कॉन्फिडेंट रहते हैं वो हार के आते हैं। तो ये क्योंकि ये नीति कहती है कि आप जिस लड़ाई को, जिस संघर्ष में भी, जिस काम को भी लीजिए, उसको ईमानदारी से, मेहनत से कीजिए। चुनौतियों को कम करके आंकना मेरा स्वभाव नहीं है। बिहार को सुधारना बहुत बड़ी चुनौती है, तो मैं कॉन्फिडेंट कैसे हो जाऊंगा? लेकिन मेरा कन्विक्शन जरूर है कि इसको किया जा सकता है। मैं कॉन्फिडेंट नहीं हूं, कन्विंस्ड हूं कि इसको किया जा सकता है और जिसके करने के लिए जो कुछ भी करना पड़ेगा, अपने जीवन का सब कुछ इस पर दाव पर लगाए हैं। दो अक्टूबर से मैं बिहार, दो मई से जब आया हूँ, घर बिहार छोड़कर नहीं गया हूँ, यहीं पर रहता हूँ, यहीं गांव में रहता हूँ। अगर कोई दूसरा ऐसा प्रयास कर रहा है तो उसका भी स्वागत है, लेकिन मैं जो कर रहा हूँ, मेरा इसमें पूरा कन्विक्शन है कि इसको किया जा सकता है, तभी कर रहा हूँ।
चलिए, Prashant Kishor ji, all the best and thank you so much.
Thank you.